से। देखो ये string A B of length 2L, ये आपकी ए बी की टोटल स्ट्रिंग जो की लेंथ 2L थी, बट आपने इसको ऐसे करके रखा होता स्लैक करके, तो अभी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस L ही निकल के आ रही है। स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पर है सब, तो यहाँ पर आपने बांध रखा है इसको, ठीक है ना, यहाँ पर आपने इसे अटैच कर रखा है, फिक्स्ड है, मतलब ये पॉइंट ए पॉइंट फिक्स्ड है, ठीक है। तो string A B of length 2L is fixed at point A on a smooth horizontal table. ध्यान रखिएगा, कहीं सोचते रहते हैं बाद में पूछते हैं सर ये ऐसे कैसे रह जाएगी, ग्रेविटी से गिर जाएगी, और ये देख लो लिखा हुआ, थोड़ा पढ़ लो ध्यान से, क्या बिगड़ रहा है, ठीक है। स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल लिखा हुआ, तो particle of mass m is attached to the B, B पर अटैच्ड है initially at a distance small l पर है, ठीक है। Particle is projected horizontally with the speed u at right angle to AB। इस AB से right angle पर आपने प्रोजेक्ट किया स्पीड u से, ठीक है। तो find out impulsive tension in the string when it becomes taut and velocity of the particle immediately after that, ठीक है, and velocity of the particle immediately after that। तो क्या होगा, झटका लगेगा कि नहीं, इसको बताओ, ये झटका समझ में आ रहा है, कब लगेगा वो, ये लेंथ कितनी हो जाएगी जब इसको एक इम्पल्स या झटका लगेगा, बताओ, ठीक है, एकदम,
12।
हाँ ठीक है ना। तो आपकी लेंथ कितनी हो जाएगी, 2L हो जाएगी। देखो सबको समझ में आएगा, जस्ट उसके बाद लगेगा, ये स्ट्रिंग पूरी खुल जाएगी ना वहां तक 2L, ये हॉरिजॉन्टली जा रहा है, फोर्स ही नहीं है कोई, स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल। फिर एकदम से क्या होगा, एक स्ट्रिंग टॉट हो जाएगी, तो स्ट्रिंग क्या करेगी, इसकी वेलोसिटी को एकदम से फील करो, झटके को इधर जा रहा और एकदम से फिर रुक गया है, ठीक है ना, एकदम से स्ट्रिंग का टॉट हो, तो क्या करेगी स्ट्रिंग, टूटेगी तो नहीं, ये तो नहीं लिखा हुआ स्ट्रिंग टूट जाती, तो क्या करेगी अगर स्ट्रिंग नहीं टूट रही है और खिंचती भी नहीं है अपनी स्ट्रिंग, तो आपको समझ में आ रहा है इस सिचुएशन में क्या हो जाएगा जब ये इस तरह से हो जाए, ठीक है ना, जब ये सिचुएशन हो गई है, ठीक है, ये आपका इधर जा रहा था 2L length पर स्ट्रिंग एकदम से टॉट हुई, ठीक है। तो क्या आप ये बताइए, इसकी इनिशियल वेलोसिटी इधर थी, यहाँ पर ये मान लेते हैं एंगल थीटा है, तो ये थीटा 90 माइनस थीटा, ये भी थीटा हो जाएगा। तो इनिशियल वेलोसिटी के दो कंपोनेंट थे जस्ट बिफोर टॉट होने के, u cos theta and u sin theta. तो आपको इस झटके समय, यहाँ फिक्स पॉइंट है ना, तो जैसे ही इसका स्ट्रिंग टॉट होगी, ये वाला कंपोनेंट गायब हो गया कि नहीं हो गया बताओ, या आप सोच रहे हो कि इधर भी आ जाएगा, इधर आ गया कंपोनेंट तो स्ट्रिंग खिंच जाएगी, ठीक है ना, यहाँ फिक्स है तो स्ट्रिंग टॉट रहेगी, तो हर पॉइंट पर अलोंग the string velocity का कंपोनेंट जीरो होना चाहिए। इसका नेट वेलोसिटी इधर है तो ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, जीरो कर देगी स्ट्रिंग एकदम से। बस यही समझने की बात है इसमें, ठीक है। और क्योंकि इस पार्टिकल पर इस डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं आ रहा है, ठीक है, इस पार्टिकल पर इस वेलोसिटी के इस स्ट्रिंग के परपेंडिकुलर स्ट्रिंग, लाइट स्ट्रिंग अपने अलोंग फोर्स लगाएगी, यहाँ पर तो फोर्स नहीं आ सकता इस पे कोई, बताइए, अरे समझते हो ना लाइट स्ट्रिंग, अभी टॉर्क में समझो, चलो वहां बात करें। अभी ध्यान रखो लाइट स्ट्रिंग अपने अलोंग फोर्स लगाती है, ठीक है, तो अपने अलोंग फोर्स लगाती है हमेशा लाइट स्ट्रिंग, जैसा अभी तक आप करते हैं वैसे ही कर रहा हूँ। I go to the contact point and pull the system along the string, ठीक है। तो आपकी ये वाली वेलोसिटी तो अनचेंज रह जाएगी क्योंकि इधर फोर्स ही नहीं आया। तो पहले भी u cos theta थी, बाद में भी u cos theta है, तो बेसिकली इसके अबाउट एकदम सर्कल पे घूमेगा इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से सर्कल में घूम सकता है for a some point of time, या इनिशियली यहाँ पे भी स्ट्रिंग स्लैक कर सकती है, बट जस्ट आफ्टर टॉट होने के बाद तो ये वेलोसिटी वही रही, ठीक है ना। जस्ट आफ्टर टॉट होने के बाद तो ये वेलोसिटी क्या रहेगी, वही रहेगी u cos theta, ठीक है। तो अब क्या बोलेंगे आप इस पर, जस्ट आफ्टर टॉट होना और जस्ट उससे पहले इसका क्या, इस डायरेक्शन में क्या हुआ है, एकदम से लार्ज मोमेंटम चेंज हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो वही आपसे इम्पल्स पूछ रहा है, ठीक है, कि find out the impulsive tension in the string when string becomes taut and velocity of the particle immediately after that. तो क्या तरीका, बीच का कोई वेरिएशन तो है नहीं कि आप acceleration as a function of time निकालो या velocity as a function of time निकालो, डिफरेंशिएट करके एक्सेलरेशन निकाल दो, ठीक है, फिर आप m into ए से फोर्स निकाल दो, फिर इंटीग्रेशन f dt कर दो, ऐसी पॉसिबिलिटी तो है, ठीक है। तो एकदम से क्या कैसे निकलेगा integration f dt, change in momentum खत्म, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी पता थी, फाइनल पता है, जीरो हो गई, एकदम से रोक दिया स्ट्रिंग, ठीक है ना। एकदम से स्ट्रिंग ने क्या किया, इसको रोक दिया। तो बस जस्ट आफ्टर टॉट होने के बाद इसकी वेलोसिटी एकदम से जीरो होगी अलोंग the string, ठीक है ना। अलोंग the string एकदम से वेलोसिटी जीरो होगी तो आपकी इंपल्सिव टेंशन उससे निकल जाएगी। तो speed just after string becomes taut is u cos theta, ये रहा एक आंसर। थीटा निकल जाएगा क्या, बताना एक बार। देखो थीटा निकाल पाते हो क्या? अब ये 2L है ये L है, तो ये कितना होगा थीटा, बताओ।
तो नहीं, मतलब टेन इनवर्स।
हाँ,
थीटा आ जाएगा 60 डिग्री आ जाएगा थीटा, ठीक है ना?
2L cos theta is equal to L, तो theta is equal to 60 degree. तो ये वाली स्पीड कितनी हो गई, u cos 60, u by 2 हो गई, ठीक है। Along the string impulsive tension JT is equal to final momentum 0 minus, देखो इस डायरेक्शन को पॉजिटिव ले लिया, इसको भी एक डायरेक्शन को पॉजिटिव मान के ढंग से लगाना। अलोंग the string मैंने पॉजिटिव डायरेक्शन ले ली, तो JT is equal to final momentum 0 है माइनस इनिशियल मोमेंटम, तो इनिशियल मोमेंटम इस डायरेक्शन में था तो इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस लगा, तो कितना है impulsive tension, mu sine theta, ठीक है। तो साइन 60 कितना आ गया आपका, mu into √3/2 आ, ठीक है। तो ये आपकी इम्पल्सिव टेंशन निकल के आ गई है mu √3/2, ठीक है। कोई डाउट इसमें किसी को तो बताइए।
और
सर साइन वाला कंपोनेंट तो जीरो कर दिया था ना?
हाँ, साइन थीटा वाला जीरो कर दिया, तो इसलिए फाइनल जीरो हो गया ना बेटा लॉन्गेस्ट। देखो कृपाली एक बार ध्यान से आप बोलो बेटा।
इनिशियल में काउंट करेंगे इसको।
हाँ, जस्ट बिफोर कंपोनेंट क्या था, you cos theta था, इधर you sine theta था along the string, उसी को तो जीरो किया है स्ट्रिंग।
Yes sir.
तो Final minus initial, तो इनिशियल मोमेंटम था ना जस्ट बिफोर टॉट होने के पहले, ठीक है बेटा।
Yes.
तो ये जो Integration T D T पूछता वो डायरेक्ट निकाल दिया आपने, फाइनल और इनिशियल सिचुएशन मोमेंटम चेंज से, और स्पीड कितनी हो जाएगी ये हो जाएगी, ठीक है।
Yes sir.
तो ये तो वन ऑफ the type है इस प्रॉब्लम का। इसी प्रॉब्लम में थोड़ा सा चेंज करके आप सोचिए कैसे निकालेंगे। अगर मैं कहता कि यहाँ पर ये एम फिक्स नहीं है, यहाँ पर भी सेम मास का एक और पार्टिकल अटैच्ड है इस स्ट्रिंग पर, ठीक है, तो फिर वही सिचुएशन, पहले यहाँ पे सिलेक्ट करी हुई स्ट्रिंग रखी थी क्योंकि ये डिस्टेंस एल है, तो फिर आपने प्रोजेक्ट कर दिया, जैसे ही स्ट्रिंग टॉट होगी एकदम से झटका लगेगा, ठीक है, तो फिर से आपको दोनों की स्पीड बतानी है और उस इम्पल्सिव टेंशन की वैल्यू बतानी है, तो इसको ट्राई करेंगे।